हेलो स्टूडेंट्स, आज हम देखते हैं वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में क्या होता है कि वैद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर अगर हमें क्षेत्र का मान ज्ञात करना है, वैद्युत क्षेत्र का मान ज्ञात करना है या वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, जिस भी बिंदु पे हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है उस भी बिंदु पर हम क्या करते हैं, एक अत्यंत अल्प धन परीक्षण आवेश रखते हैं। ठीक है, जहाँ पे भी हमें क्या करना पड़ेगा, वैद्युत क्षेत्र निकालना है या वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, उस बिंदु पर अत्यंत अल्प धन परीक्षण आवेश रखेंगे। अल्प धन परीक्षण आवेश क्यों रखेंगे? अल्प धन परीक्षण आवेश इसलिए रखेंगे क्योंकि उसका अपना कोई वैद्युत क्षेत्र नहीं होता, इसलिए अल्प धन परीक्षण आवेश रखा जाता है। और जब अल्प धन परीक्षण आवेश रखा जाएगा किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालने के लिए, तो उस पर क्या लगेगा, एक बल लगेगा। अब इसका जो परिभाषा है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की, वो क्या है कि वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर रखे परीक्षण आवेश पर लगने वाले बल तथा परीक्षण आवेश के मान की निष्पत्ति को उस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई कहते हैं। क्या कहते हैं? वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई कहते हैं। और ये मानते हैं कि मान लिया कि हमें वैद्युत क्षेत्र निकालना है किसी परीक्षण, किसी बिंदु पर जहाँ पर परीक्षण आवेश जो है वो क्यू जीरो है। ठीक है, ये क्या चीज़ है, इसको बोलते हैं परीक्षण आवेश। ये है परीक्षण आवेश क्यू जीरो है और उस पर लगने वाला बल अगर एफ है तो उस बिंदु पर, जिस बिंदु पर हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई जो होगी, ये बल है, तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो होगी वो क्या होगी, E equal to F upon Q zero. ठीक है, ये इसका फार्मूला होगा, जहाँ क्या है, एफ सदिश राशि है, क्यू जीरो अदिश राशि है, तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो होगी ई, ये भी सदिश राशि ही होगी, और जो किस दिशा में होगी, बल की दिशा में होगा जो, ठीक है, जिस दिशा में होगी, जिस दिशा में क्या होगा, वैद्युत क्षेत्र जो होगा ई की दिशा वही होगी जिस दिशा में एफ की दिशा होगी, या ऐसे कह सकते हैं कि जो क्यू जीरो परीक्षण धनावेश है, जिधर को ये चल रहा है उधर को वैद्युत क्षेत्र की दिशा होगी। ठीक है, जिधर जो हम निकाल रहे हैं, जिस बिंदु पर हम वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल रहे हैं, उस बिंदु पर ई की दिशा किधर को होगी, जिधर को परीक्षण आवेश जहां हमने रखा जिस बिंदु पर, उधर जिसको जिधर जिधर को वो चल रहा है उस दिशा में ई की दिशा होगी, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा होगी।
और इसकी इकाई क्या होती है? इसकी इकाई होती है, ये तो न्यूटन हो गया और ये क्या हो गया, ये कुलाम हो गया। न्यूटन पर कुलाम इसकी इकाई होती है। और एक बात और है कि यदि परीक्षण आवेश, अगर हम धन परीक्षण आवेश ले रहे हैं, इसकी जगह हम धन ना लेकर ऋण लें, अगर परीक्षण आवेश को ऋण लें, तो वैद्युत क्षेत्र की दिशा ई जो, ई की जो दिशा होगी वो क्या होगी, आवेश पर लगने वाले बल एफ की दिशा के विपरीत होगी। ठीक है, तब उसका उल्टा हो जाएगा। इकाई इसकी समझ में आ गई हूँ, न्यूटन बटे मीटर। और अब बात करते हैं वैद्युत क्षेत्र के कारण आवेशित कण पर बल, कि उस पर बल कितना लगा। अब देख रहे हैं वैद्युत क्षेत्र के कारण आवेशित कण पर बल। अभी हमने देखा कि जो वैद्युत क्षेत्र है वो क्या है, E इक्वल टू एफ बटे क्यू जीरो। तो यहाँ से अगर देखें हम एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, क्यू जीरो ई, ये इतना बल लगेगा उस पर अगर हम उसके रूप में देखेंगे उसे। ठीक है, आ, मतलब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के रूप में अगर देखेंगे तो इतना बल उस पर कण पर लगेगा। तो आवेश क्यू पर लगने वाला बल कितना होगा, F equal to Q zero E होगा।